नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। Case for query case, ethics committee ने माना महुआ मोइत्रा पर गंभीर आरोप, इकतीस अक्टूबर को पेशी का है आदेश। जी हां दोस्तों, केस फॉर क्यूरी मामले में फंसी टीएमसी की सांसद महुआ मोइत्रा की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है। सूत्रों की माने तो संसद की एथिक्स कमेटी ने इकतीस अक्टूबर को पेश होने के लिए महुआ मोइत्रा को समन भेजा है। सुबह ग्यारह बजे उन्हें कमेटी के समक्ष पेश होना है। दोस्तों, पेश मामले में निशिकांत दुबे ने, दुबे ने भी एथिक्स कमेटी के सवालों के जवाब दिए हैं। इस दौरान उन्होंने भविष्य में भी पूरी तरह सहयोग की बात कही है। उनसे डिग्री के मामले में भी सवाल किए गए, जिसका निशिकांत दुबे ने जवाब दिया। सूत्रों के अनुसार निशिकांत दुबे ने कहा कि मामला कोर्ट में खारिज हो चुका है, अब कुछ लोग रास्ते पर खड़े होकर चिल्ला रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राजस्थान कांग्रेस अध्यक्ष डोटासरा के घर ईडी की रेड, सीएम के बेटे वैभव को भी समन। गहलोत बोले ईडी इनकम टैक्स ने आतंक मचा के रखा हुआ है। जी हां दोस्तों, राजस्थान में हुए पेपर लीक के मामले को लेकर परिवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी की टीम ने आज सुबह प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के घर पर छापेमारी की। इसके साथ ही मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को भी ईडी ने foreign exchange management act FEMA case में समन भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया है। दोस्तों, ईडी फिलहाल डोटासरा और उनके रिश्तेदारों से पूछताछ कर रही है। ईडी की टीम डोटासरा के जयपुर के सिविल लाइंस में सरकारी आवास सहित सीकर स्थित निजी आवास पर भी पहुंची। सूत्रों के मुताबिक जयपुर में डोटासरा के सिविल लाइंस आवास पर कार्रवाई पूरी हो गई है। अब जयपुर में दो और सीकर में दो जगह पर ईडी की रेड चल रही है। छापों के बाद डोटासरा ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर कहा, सत्यमेव जयते। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। हवाई बमबारी के बाद गाजा में घुसी इजरायली सेना, आतंकी ठिकानों को बनाया निशाना, बीते 24 घंटे में 700 लोगों की गई जान। जी हां दोस्तों, इजरायली सैनिकों और टैंकों ने बृहस्पतिवार को उत्तरी गाजा में थोड़ी देर के लिए जमीनी हमला किया, यानी कि इजरायली सेना गाजा में घुसकर हमला कर रही है। सेना ने बताया कि दो सप्ताह से अधिक समय के विनाशकारी हवाई हमलों के बाद यह एक व्यापक संभावित जमीनी आक्रमण के मद्देनजर युद्ध क्षेत्र तैयार करने के लिए कई आतंकी ठिकानों को निशाना बनाया गया है। यह हमला ऐसे वक्त में किया गया जब संयुक्त राष्ट्र ने आगाह किया है कि गाजा पट्टी में ईंधन खत्म होने के कगार पर है, जिससे उस क्षेत्र में राहत प्रयास को रोकने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। वहीं दोस्तों, इजराइल फिलिस्तीन के बीच दशकों से चले आ रहे संघर्ष में गाजा में अभी हो रहा खून खराबा अभूतपूर्व है। अगर इजराइल हमास के खात्मे के उद्देश्य से जमीनी आक्रमण शुरू करता है तो गाजा में मृतकों की संख्या बढ़ सकती है। फिलहाल के आंकड़े के अनुसार अब तक सात सौ चार लोगों की मौत हो चुकी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, हार्दिक पांड्या के लिगामेंट में आई चोट, इंग्लैंड, श्रीलंका और साउथ अफ्रीका के खिलाफ नहीं खेल सकेंगे, बांग्लादेश से मैच में टखना मुड़ गया था। जी हां दोस्तों, ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या लिगामेंट में चोट लगने की वजह से वनडे वर्ल्ड कप में इंग्लैंड के खिलाफ प्लेइंग इलेवन से बाहर हो सकते हैं। यह मैच रविवार उनतीस अक्टूबर को लखनऊ में खेला जाएगा। वे इस मैच के लिए टीम इंडिया के साथ लखनऊ नहीं गए हैं। वे अभी national cricket academy NCA Bengaluru में है और अपनी चोट का इलाज करवा रहे हैं। दोस्तों, ऐसा कहा जा रहा है कि अगर उनकी चोट ठीक नहीं होती है तो वे दो नवंबर को मुंबई में श्रीलंका और पाँच नवंबर को कोलकाता में साउथ अफ्रीका के खिलाफ होने वाले मैच से भी बाहर रह सकते हैं। हालाँकि अभी तक भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने इसकी पुष्टि नहीं की है। दोस्तों, हार्दिक पांड्या को बांग्लादेश के खिलाफ 19 अक्टूबर को पुणे में खेले गए मैच में चोट लगी थी। नौवे ओवर की तीसरी बॉल पर उनका टकना मुड़ गया था, वह क्रीज पर ही बैठ गए थे। चोट ज़्यादा होने की वजह से वे बाकी का मैच नहीं खेल पाए थे। उनका ओवर भी विराट कोहली ने ही पूरा किया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, इसराइल पर हमले के लिए दो साल प्लानिंग हुई। हमास ने सिर्फ़ लैंडलाइन फ़ोन इस्तेमाल किए, मोसाद इनके कॉल इंटरसेप्ट नहीं कर पाई। जी हाँ दोस्तों, गाजा पट्टी से इसराइल पर सात अक्टूबर को रॉकेट हमले हुए। इसके बाद सैकड़ों हमास मेंबर्स इसराइल में घुसे और इसका नतीजा यह हुआ कि करीब पंद्रह इजरायली मारे गए। दो सौ चौबीस लोगों को बंधक बना लिया गया, जो अब तक हमास की कैद में है। हमलों के बाद इसराइल की बेहद ताकतवर खुफिया एजेंसी मोसाद पर दुनिया तंज कस रही है। तो प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू भी सात अक्टूबर की नाकामी कबूल करते हैं। सवाल यह है कि हमास ने इतना बड़ा हमला कैसे किया और मोसाद को इसकी भनक क्यों नहीं लगी? अब दोस्तों, कुछ मीडिया रिपोर्ट्स बता रही है कि हमास काफ़ी लंबे वक्त से हमले की प्लानिंग कर रहा था। उसने मोबाइल फ़ोन की जगह लैंडलाइन फ़ोन इस्तेमाल किए ताकि मोसाद उनकी बातचीत न पकड़ सके। न्यूयॉर्क पोस्ट और कुछ दूसरे मीडिया हाउसेज ने हमास की प्लानिंग और फिर हमलों के बारे में जानकारी जुटाई है। इनकी रिपोर्ट की माने तो हमास ने सात अक्टूबर का हमला करने से पहले दो साल प्लानिंग में गुजारे। वैसे तो गाजा से छोटे मोटे रॉकेट फायर या पत्थरबाजी अक्सर होती रहती है, लेकिन सात अक्टूबर के हमले जिस स्तर पर किए गए उससे इसराइल और दुनिया भौचक्की रह गई। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, Bharat Middle East corridor Israel Hamas जंग की वजह हो सकता है। बाइडेन बोले, यह मेरा अनुमान, मोदी ने किया था प्रोजेक्ट का ऐलान। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा है कि इसराइल हमास के बीच जंग की एक वजह Bharat Middle East economic corridor भी हो सकता है। ऑल इंडिया रेडियो के मुताबिक बाइडेन ने यह बात ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज के साथ मीटिंग के बाद कही। उन्होंने कहा कि यह सिर्फ़ मेरा अनुमान है, इसे साबित करने के लिए मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है। एक ही हफ़्ते में यह दूसरी बार है जब बाइडेन ने हमास के हमले के पीछे इंडिया मिडिल ईस्ट यूरोप के इकोनॉमिक कॉरिडोर को एक अहम वजह बताया है। इस कॉरिडोर की घोषणा भारत में जी ट्वेंटी समिट के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने की थी। इसराइल ने इस कॉरिडोर को एशिया के लिए काफ़ी अहम बताया था, हालाँकि वह इसमें एक्टिव मेंबर के तौर पर शामिल नहीं है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। यहाँ ट्रांसजेंडर समुदाय को मिली बड़ी जीत, इस काम के लिए नहीं होगी नसबंदी। जी हाँ दोस्तों, जापान के सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को फैसला सुनाया कि ट्रांसजेंडर लोगों को आधिकारिक तौर पर अपना जेंडर बदलने के लिए नसबंदी सर्जरी कराने की आवश्यकता वाला कानून असंवैधानिक है। यह फैसला ऐसे समय में आया है जब जापान में L G B T Q plus समुदाय के लोगों से जुड़े मुद्दों को लेकर जागरूकता बढ़ गई है। इस फैसले को समुदाय के लिए बड़ी जीत के तौर पर देखा जा रहा है। टॉप कोर्ट की पंद्रह जजों की ग्रैंड पीठ का यह फैसला 2023 के इस कानून की संवैधानिक वैधता पर पहला फैसला है, जिसके तहत सरकारी मान्यता प्राप्त लिंग परिवर्तन के लिए प्रजनन अंग हटवाना ज़रूरी था।
अंतर्राष्ट्रीय अधिकार संगठन और मेडिकल ग्रुप्स इस कानून को अमानवीय और पुराना करार देते हुए लंबे समय से इसकी आलोचना कर रहे थे। बेंच ने एक वादी द्वारा पारिवारिक रजिस्ट्री की जेंडर कैटेगरी में उसका लिंग जैविक रूप से निर्दिष्ट रूप से बदलकर महिला करने के अनुरोध वाली याचिका पर यह फैसला सुनाया। निचली अदालतों ने याचिका खारिज कर दी थी, जिसके बाद उसने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बीसीसीआई ने शुरू की आईपीएल 2024 की तैयारियाँ, ऑक्शन की डेट आई सामने, जान लीजिए कहाँ हो सकती है खिलाड़ियों की नीलामी। जी हां दोस्तों, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल 2024 के सत्रहवें एडिशन की तैयारियाँ शुरू कर दी है। बीसीसीआई आईपीएल के साथ साथ महिला प्रीमियर लीग डब्ल्यूपीएल की रूपरेखा भी तैयार कर रहा है। ऐसी खबर है कि आईपीएल और डब्ल्यूपीएल की आगामी सीजन के लिए खिलाड़ियों की नीलामी दिसंबर में हो सकती है। आईपीएल 2024 के लिए खिलाड़ियों की नीलामी विदेश में होने की उम्मीद है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड खिलाड़ियों की नीलामी का आयोजन 15 से 19 सितंबर दिसंबर के बीच करा सकता है। वेबसाइट क्रिकबज के मुताबिक आईपीएल 2024 के लिए खिलाड़ियों की नीलामी दुबई में आयोजित हो सकती है। इस दौरान महिला प्रीमियर लीग के दूसरे एडिशन के लिए भी खिलाड़ियों की नीलामी होगी। बीसीसीआई महिला खिलाड़ियों की नीलामी का आयोजन देश में 9 दिसंबर को करा सकता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, एक्स पर ऑडियो और video call feature roll out, अभी यह केवल आईओएस पर उपलब्ध, जल्द ही एंड्रॉइड यूजर्स भी कर पाएँगे कॉल। जी हां दोस्तों, एलन मस्क ने अपने सोशल मीडिया ऐप एक्स पर audio video call feature roll out कर दिया है। यह फीचर अभी केवल आईओएस पर उपलब्ध है और जल्द ही एंड्रॉइड पर भी मिलेगा। Premium subscribers audio video call कर पाएँगे, वहीं अन्य यूजर्स केवल कॉल रिसीव कर पाएँगे। मस्क ने एक्स पोस्ट के जरिए बताया कि ऑडियो वीडियो कॉलिंग का यह शुरुआती वर्जन है। एक्स पर फीचर अनेबल करने के लिए सेटिंग्स पर जाना होगा। अब प्राइवेसी और सेफ्टी पर टैप करना होगा। इसमें डायरेक्ट मैसेज का ऑप्शन मिलेगा। डायरेक्ट मैसेज में ऑडियो और वीडियो कॉलिंग को अनेबल कर सकते हैं आप। फीचर अनेबल होने के बाद आप चूज कर सकते हैं कि कौन आपको कॉल कर पाएगा। वेरीफाइड यूजर्स आप जिन्हें फॉलो करते हैं या एड्रेस बुक में मौजूद हैं, वे लोग आपको कॉल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, एक हफ्ते में 50% तक महँगा हुआ प्याज, नहीं रंग ला पाई सरकार की टीओपी स्कीम। जी हां दोस्तों, टमाटर के बाद अब प्याज के दाम लोगों के आँखों से आँसू निकालने की तैयारी में है। राजधानी दिल्ली के रिटेल मार्केट में प्याज 50 से 60 रुपए प्रति किलो में बिक रहा है, जबकि एक हफ्ते पहले 30 से 40 रुपए प्रति किलो में प्याज मिल रहा था। एक हफ्ते में 50 फीसदी तक प्याज महँगा हो चुका है और दिसंबर में नई फसल के आने से पहले महँगे प्याज से राहत मिलने की संभावना नहीं नजर आ रही है। प्याज की कीमतों में बढ़ोतरी का सिलसिला अगले कुछ दिनों तक जारी रह सकता है। दोस्तों, सरकार ने अपने बफर स्टॉक के एनसीसीएफ और नेफेड के जरिए प्याज बेचने का ऐलान किया था। सरकार प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड के जरिए प्याज का बफर स्टॉक भी खड़ा कर रहा है, जिससे प्याज की कीमतों में तेज उछाल से आम उपभोक्ताओं को राहत दी जा सके। प्याज के एक्सपोर्ट पर नकेल कसने के लिए 40 फीसदी का एक्सपोर्ट ड्यूटी भी लगा दिया गया है, पर इसके बावजूद रिटेल मार्केट में प्याज की कीमतों में बढ़ोतरी का सिलसिला लगातार जारी है।